Jyotish Ratan Kendra channel पर हमारे आप सभी प्रिय दर्शक गणों का बहुत बहुत हार्दिक स्वागत और अभिनंदन। प्रिय साथियों, मैं हूं आचार्य पंडित सर्वदानंद शर्मा। मेरी ओर से भी आप सभी को बहुत बहुत प्यार भरा नमस्कार। तो साथियों, चर्चा रहेगी आज भी आपके साथ आपके अपने मनपसंद कार्यक्रम के विषय में, जिसका नाम है दैनिक राशिफल। और दैनिक राशिफल के माध्यम से जानने की जानने की कोशिश करेंगे कि आप सभी बारह राशियों के जो हमारे मित्र हैं, मेष से लेकर के और मीन राशि तक जो भी जातक हैं, उनका आज का दिन कैसा रहने वाला है। तो दिनांक क्या रहेगी ये भी बताएंगे, लेकिन उससे पहले पंचांग के विषय में भी आपको जानकारी देना चाहेंगे और बताना चाहेंगे कि ये पंचांग और आपका दैनिक राशिफल दोनों दिनांक 26 मई सन 2024 दिन रविवार विक्रम संवत 2081 का है। हिंदी का महीना ज्येष्ठ का महीना चल रहा है, पक्ष चल रहा है कृष्ण पक्ष। तिथि होगी आज तृतीया यानी कि तीज, नक्षत्र रहेगा मूल और योग होगा साध्य, करण होगा वणिज और राशि होगी आज धनु। चंद्रमा पूरे दिन धनु राशि में ही अपनी सम राशि है उनकी, इसमें संचार करते रहने वाले हैं। और राहु काल की जो समय अवधि रहेगी आज शाम पाँच बजकर अट्ठाईस मिनट से लेकर शाम सात बजकर ग्यारह मिनट तक रहेगी। अभिजीत मुहूर्त की जो शुभ समय अवधि है वह प्रातः ग्यारह बजकर पचास मिनट से लेकर दोपहर बारह बजकर पैंतालीस मिनट तक रहेगी। और इसके अतिरिक्त श्री गणेश चतुर्थी जी का व्रत भी है आज, और गंडमूल प्रातः दस बजकर छत्तीस मिनट पर हो जाएंगे समाप्त। तो ये थी जानकारी पंचांग के विषय में। अब आपके साथ करेंगे चर्चा आपके अपने दैनिक राशिफल के विषय में, जो कि पूरी तरह से वर्तमान में जो गोचर में आसमान में जो ग्रहों की स्थिति है उसी पर यह राशिफल आधारित है। और इसी के माध्यम से हम ये जानने की कोशिश करेंगे कि आप सभी बारह राशियों के जो हमारे मित्र हैं, जातक हैं, उनका आज 26 मई 2024 का दिन, रविवार का दिन कैसा रहने वाला है। तो आरंभ करते हैं मेष राशि से। सबसे पहले जिनका मेष राशि है यानी कि जिनका एरीज साइन है। साथियों, मैं बताना चाहूँगा कि मैंने जैसा कि पंचांग की स्थिति के विषय में बात करते समय जब आपको बताया था कि चंद्रमा जो है पूरे दिन धनु राशि में संचार करेंगे तो आपके भाग्य भाव में रहेंगे ये। अब क्योंकि भाग्य भाव में रहेंगे तो निश्चित रूप से भाग्य में जो अभी अवरोध पैदा हो रहे थे आपके, या भाग्य में जो रुकावटें आ रही थी, उसमें आज बढ़ोतरी होगी। भाग्य का आपको सपोर्ट दिलवाएंगे चंद्रमा। साथ ही आप किसी अच्छी धार्मिक यात्रा पर जाने की भी प्लानिंग कर सकते हैं और अपने परिजनों के साथ कर सकते हैं और उसका आप धार्मिक लाभ भी ले सकते हैं। दूसरी ओर जो हायर स्टडीज़ कर रहे हैं छात्र, उनको भी थोड़ा सा समस्याओं का सामना करना पड़ रहा था अपनी एजुकेशन को लेकर के या अपने एजुकेशन से रिलेटेड परिणामों को लेकर के। तो आज के दिन आपको यानी कि जो हायर स्टडीज़ कर रहे हैं स्टूडेंट्स, उनको अच्छे परिणामों की प्राप्ति के भी संकेत मिल रहे हैं। और दूसरी ओर ऐसे वो हमारे मित्र कि जिनका एक तरीके से मैं बताना चाहूँगा कि देखिए, शनि की स्थिति जो है आपकी कुंडली में अपनी राशि में होने के कारण, स्वग्रही होने के कारण धन का आगमन भी आपके लिए है और धन आता रहेगा आपके लिए। इनकम में किसी प्रकार की रुकावट आपके लिए नहीं रहेगी। मान सम्मान में आपकी वृद्धि होगी और मान सम्मान आपका बराबर बना हुआ है। प्रिय साथियों, मैं आपसे बताना चाहूँगा कि घर के बड़े बुजुर्गों का भी आपको पूरा आशीर्वाद और प्यार बराबर मिलेगा। अगर आप चाहते हैं कि आपको आपका स्वास्थ्य भी अच्छा रहे और आपके मान सम्मान में भी कमी ना आए, तो फिर आप आज के दिन प्रातःकाल उठ करके सूर्य भगवान को जल अवश्य दें, अर्घ दें और तांबे के पात्र से दें। उसमें एक चुटकी आप कुमकुम भी मिला लीजिए, वो मिला करके और तब आप जल दे सकते हैं। तो प्रिय साथियों, ये उपाय करें और साथ ही ओम ऐं ह्रीं क्लीं चामुंडाय विच्चे इस मंत्र का एक माला या तीन माला का जाप भी जरूर कर लें। आगे बात करेंगे जो हमारे वृषभ राशि के मित्र हैं, यानी कि जिनका टॉरस साइन है। प्रिय साथियों, बताना चाहता हूं कि देखिए, अभी तक जो आपको समस्या आ रही थी किस चीज़ में, आपको अपने जो घर के बुजुर्ग हैं, बड़े हैं, माता-पिता हैं, उनके आशीर्वाद मिलने में या थोड़ा सा उनके साथ आपका कुछ मतभेद कह सकते हैं या कुछ थोड़ी सी बीच में ये भी कहा जा सकता है कि उनकी नाराज़गी भी आपको फेस करनी पड़ रही हो, लेकिन हम आपसे बराबर यही कहते आ रहे थे कि आप अपने बुजुर्गों का सम्मान जरूर करें, चाहे हालात जैसे भी क्यों ना हो। लेकिन अब आकर के आज के दिन आपको आपके बड़े जो बुजुर्ग हैं उनका पूरा प्यार और स्नेह जरूर मिलने वाला है। साथ ही परिजनों के साथ भी आपके संबंध बहुत अच्छे रहने वाले हैं। प्रिय साथियों, मैं आपसे बताना चाहूँगा कि छोटी दूरी की यात्राएं भी अगर आप करते हैं तो उसमें आपको थोड़ी तकलीफ उठानी पड़ सकती है, क्योंकि अगर आप छोटी दूरी की यात्रा करते हैं तो इसमें या तो आपको कोई चोट आदि लग सकती है या कुछ कठिनाई हो सकती है, लेकिन ये कुल मिलाकर के कह सकते हैं कि सुखद नहीं रहेगा। तो इसके लिए आपको क्या करना है प्रिय साथियों, मैं बताना चाहूँगा कि इसके लिए आप आज के दिन पीपल के वृक्ष पर प्रातःकाल स्नान करने के उपरांत आप जाएं, वृक्ष पर जल चढ़ाएं और वहीं पर देसी घी का दीपक जला करके आएं। ये आज का उपाय आपके लिए बनता है। आगे बात करते हैं जो हमारे मिथुन राशि के मित्र हैं, यानी कि जिनका जेमिनी साइन है। प्रिय साथियों, आपके लिए बताना चाहेंगे कि यूं तो आपका जो मैरिड लाइफ है, जो अभी तक उसमें थोड़ा तनाव देख रहे थे हम, तो आज के दिन उसमें आपको काफ़ी राहत और सुकून मिलेगी और आपका वैवाहिक जीवन को लेकर के आप काफ़ी संतुष्ट नजर आएंगे, काफ़ी सेटिस्फाई रहेंगे और उसका सुख भी लेंगे वैवाहिक जीवन का।
लेकिन दूसरी ओर थोड़ा सा परिजनों के साथ, फैमिली मेंबर्स के साथ आपका कुछ मतभेद कुछ बातों को लेकर के उभर सकता है और अपनी तरफ से आप कोशिश करिएगा कि उनको किसी भी प्रकार का कोई ऐसा वाणी का उपयोग ना करें, कोई अपशब्द ना बोलें ताकि टेंशन और बढ़ जाए, तो ऐसा कोई कार्य ना करें। अगर उनकी तरफ से कोई आपको शिकायत भी है तो आप बहुत धैर्य और पेशेंस से काम करें, इस बात का ध्यान रखें। एक बात और भी हम आपसे यहाँ पर बताना चाहेंगे मिथुन राशि के जातकों को कि जो भी आपने अभी तक अपने धन का संचय किया है या कहीं इन्वेस्टमेंट किया है, उसको किसी छोटी मोटी बात के लिए कई बार कुछ ऐसी सरकमस्टांसेस बन जाते हैं कि भाई चलो ठीक है, कहीं से पैसे का फंड का अरेंजमेंट नहीं हो रहा है तो चलिए जो हमने अपना पैसा जमा किया हुआ है उसमें से ही कुछ विड्रॉ कर लेते हैं। तो ऐसा कुछ ना करें, अपना जमा पूंजी जो है उसको डिस्टर्ब ना करें। अगर एक बार आपके द्वारा पैसा निकाला गया और आवश्यकता जहाँ पर भी आपको पड़ रही है वहाँ आपने खर्च कर दिया तो दोबारा आपके लिए बहुत मुश्किल हो जाएगा अपने पैसे को वापस संचय करने में। तो ये हम आपसे बताना चाहते हैं। कार्य क्षेत्र में भी थोड़ा बहुत आपके लिए राहत का एक तरीके से मैसेज ग्रहों के द्वारा मिल रहा है। कुछ ना कुछ थोड़ी बहुत लिटिल बिट कह सकते हैं कि आपको एक तरीके से पीस मिल सकती है आज के दिन। वैसे आपका मन बहुत प्रसन्न रहेगा। प्रिय साथियों, मैं आपसे बताना चाहूँगा कि आज के दिन आप क्या उपाय करें। आज के दिन आपने कुछ नहीं करना है। आज के दिन सिर्फ और सिर्फ आपने धार्मिक स्थलों पर जाकर के आपने हल्दी का एक तो आप दान कर सकते हैं और धार्मिक पुस्तकों का दान कर सकते हैं, ये कार्य आप कर सकते हैं। आगे आपको हम बात करेंगे जो हमारे कर्क राशि के मित्र हैं, यानी कि जिनका कैंसर साइन बनता है। प्रिय साथियों, मैं आपसे बताना चाहूँगा कि देखिए, जो आपको अभी कुछ समस्याएं आ रही थी किधर से, आपके विरोधियों की ओर से या आपके शत्रुओं की ओर से, या अगर आपका कोई कोर्ट कचहरी से संबंधित मसला था तो उसमें भी आपके एक तरीके से अगेंस्ट में ही चीज़ें जाती हुई नज़र आती थी, आ रही हैं, आ रही थी कुछ ग्रहों की स्थिति के आधार पर। लेकिन आज का जो दिन है ये ऐसा दिन है कि आप अगर अपने एडवोकेट या जो आप जिससे आप जिसको कंसल्ट कर रहे हैं या जो आपका मैटर, जो भी लीगल मैटर है उसको लेकर के कोर्ट कचहरी में आपके लिए कार्य कर रहा है जो वकील आपके लिए, उससे जाकर के अगर आप कंसल्ट करेंगे तो आपको आज उसके द्वारा कुछ ऐसी बातें भी बताई जा सकती हैं जिनको सुन करके आपको काफ़ी संतोष होगा। ऐसी बातें उनके द्वारा बताई जा सकती हैं कि जिससे आपको ऐसा महसूस होगा कि हाँ, आपका जो केस है मजबूत है और वर्डिक्ट काफ़ी हद तक आपके फेवर में जाने की संभावना है। आज के दिन कुछ इस तरीके का संदेश आपको अपने एडवोकेट से या लॉयर से मिल सकता है। जहाँ तक आपके विरोधियों का प्रश्न है, विरोधी भी आज के दिन आपके शांत रहने वाले हैं, वो भी किसी प्रकार का कोई नुकसान आपका नहीं कर पाएंगे।
साथियों, मैं आपसे बताना चाहूँगा कि देखिए, स्टूडेंट्स जो हैं उनको भी अच्छे परिणामों की प्राप्ति होगी अपनी एजुकेशन से रिलेटेड। हायर स्टडीज जो स्टूडेंट्स कर रहे हैं उनको थोड़ा सा समस्याओं का सामना करना पड़ रहा है, तो उसके लिए आप क्या कीजिएगा, उसके लिए हम आपको बताना चाहेंगे कि देखिए, आप एक सफ़ेद झंडा लीजिए, सफ़ेद झंडा लेकर के पीपल के वृक्ष पर आप उसको लगा करके आए, सफ़ेद झंडे को। ये उपाय आपको करना है। प्रिय साथियों, आगे बात करेंगे जो हमारे सिंह राशि के जातक हैं जिनका लियो साइन बनता है। तो आपके लिए बताना चाहेंगे कि जो हमारे सिंह राशि के स्टूडेंट्स थे और जिनको अपनी पढ़ाई को लेकर के थोड़ा सा दिक्कतों का सामना करना पड़ रहा था या पढ़ाई के लिए एक अच्छा माहौल नहीं मिल पा रहा था ताकि आप कुछ अच्छा पढ़ सकें, तो कुछ ना कुछ समस्याएं आपकी एजुकेशन से रिलेटेड चल रही थी, लेकिन आज के दिन आपको बहुत काफ़ी उससे राहत मिलने वाली है। और आज के दिन का आप, हम यही कहेंगे आप स्टूडेंट से, सिंह राशि के जो स्टूडेंट्स हैं, कि आज के दिन का पूरा लाभ लीजिए। बहुत फेवरेबल डे है आपके लिए एजु, एजुकेशन से रिलेटेड। तो आप अपनी पढ़ाई को जितना अधिक से अधिक कर सकते हैं करें, ताकि आपके आने वाले दिनों में उसके अच्छे परिणामों की आपको प्राप्ति हो। तो आज का दिन स्टूडेंट्स के लिए बहुत फेवरेबल डे है, स्टार्स की तरफ से, ग्रहों की तरफ से। प्रिय साथियों, मैं आपसे इतना भी बताना चाहूँगा कि देखिए, आप सुख सुविधाओं का भी पूरा लाभ ले रहे हैं। आज के दिन सुख सुविधाओं का पूरा लाभ आपको मिल रहा है और वैवाहिक संबंध भी जो है आपके सामान्य से मध्यम बने रहेंगे। वैवाहिक सुखों का भी आप आनंद लेते रहेंगे। प्रिय साथियों, बाकी और भी जो हालात हैं वो भी आपके अनुकूल बने रहें, चाहे वो परिवार के सदस्यों के साथ, चाहे घर के बड़े बुजुर्गों के साथ, इस तरीके से जो भी स्थितियां हैं वो आपके फेवर में रहें। तो उसके लिए आप क्या करें, मैं आपसे इतना ही कहूँगा कि लाल चंदन का टीका जरूर लगा करके घर से निकलें, तो आपके लिए ये बहुत ही उत्तम उपाय रहेगा। आगे बात करते हैं कन्या राशि के जातकों के लिए, जो हमारे विर्गो जिनका साइन बनता है। प्रिय साथियों, मैं आपसे बताना चाहूँगा कि अभी तक आपको अपनी या तो माता के साथ तालमेल अच्छा नहीं था, या माता को थोड़ा स्वास्थ्य उनका नरम था, या माता की ओर से आपको कुछ नाराज़गी का भी सामना करना पड़ रहा था। इनमें से कुछ भी ऐसी चीज़ जो है जो आपको फेस करनी पड़ रही थी, या अपनी माता के स्वास्थ्य को लेकर के आप चिंतित थे, तो आज के दिन ऐसी जितनी भी कोई परेशानी अगर आपसे जुड़ी हुई थी जिसकी संभावना काफ़ी अधिक है, तो उसमें आपको आज के दिन काफ़ी राहत मिलेगी। माता की ओर से आप काफ़ी एक तरीके से राहत भरा समाचार आपको मिलेगा अपनी माता की ओर से। स्वास्थ्य में अगर उनका कमज़ोर है तो स्वास्थ्य भी इम्प्रूव होगा, और यदि अगर वो नाराज़ थी तो भी उनकी नाराज़गी दूर होगी। तो आज के दिन आप, हम यही कहेंगे कि प्रातःकाल उठ करके अपनी माता के चरण छू करके उनका आशीर्वाद अवश्य लें।
प्रिय साथियों, बताना चाहेंगे कि देखिए, थोड़ी बहुत समस्याएं जो हैं, जैसा कि हम बता ही रहे हैं कि अंगारक योग बनने के कारण वैवाहिक जीवन में थोड़ी समस्याएं बन रही हैं, तो वो भी ना हो उसके लिए उपाय आप क्या करें। उसके लिए तो उपाय यही है प्रिय साथियों कि देखिए, भगवान शंकर जी की पूजा करना ना छोड़ें। आप भगवान शंकर जी को प्रसन्न करें, शिव सहस्त्र नाम का पाठ जरूर करते रहें। अब आगे बात करेंगे जो हमारे तुला राशि के मित्र हैं, जिनका लिब्रा साइन है। तो प्रिय साथियों, बताना चाहेंगे कि जो हमारे आप लिब्रा साइन के जो जातक हैं, जो मित्र हैं, आज के दिन आप अगर छोटी दूरी की यात्राएं करते हैं या करने की कोई प्लानिंग आपके पास है तो आप ज़रूर करें, वह यात्रा आपके लिए काफ़ी लाभकारी भी रहेगी। दूसरी ओर छोटे भाई बहनों का भी आप सहयोग और प्यार प्राप्त करेंगे। और तीसरी बात कि अगर आप कोई पब्लिशर हैं या आप कोई पोइट हैं, राइटर हैं, स्टेज आर्टिस्ट हैं, अगर इस तरीके का कोई जॉब या किसी कार्य से आप जुड़े हुए हैं तो आज के दिन आपको अपने ऐसे ही किसी कार्य से जुड़ने की वजह से अच्छा लाभ की प्राप्ति अपने कार्यस्थल पर होने की संभावना है। यदि आपको कोई अपना कोई बुक पब्लिश कराना चाहते हैं तो आज के दिन जरूर करा सकते हैं, उसका आपको अच्छा रिजल्ट मिलेगा। और इसी के साथ साथ आपका पराक्रम बहुत अच्छा रहेगा। आज आज आपका एनर्जी लेवल बहुत अच्छा रहेगा और आप पराक्रम के द्वारा काफ़ी कुछ बिगड़ी हुई जो चीज़ें हैं आपके जीवन से जुड़ी हुई उनको संवार पाएंगे। उपाय आज के दिन आप क्या करें, उपाय आपको करना है कि गुड़ का दान आप अगर करते हैं तो बहुत अच्छा रहेगा। गुड़ खाना भी है और दान भी कीजिएगा। आगे बात करते हैं वृश्चिक राशि के जो हमारे जातक हैं, जिनका कि स्कॉर्पियो साइन है। तो प्रिय साथियों, बताना चाहेंगे कि देखिए, आज के दिन आप वृश्चिक राशि के जो जातक हैं, आपके जो घर परिवार के सदस्य हैं उनके साथ जो अभी तक तालमेल नहीं बैठ पा रहा था, आज के दिन आप उनके साथ बैठेंगे, बातचीत करेंगे तो देखेंगे कि काफ़ी वातावरण आपके अनुकूल है। और जो फैमिली मेंबर्स हैं, जिनको कि चाहे वो कोई गलतफहमी कहा जाए या कोई उनको कोई कन्फ्यूज़न कहा जाए या कुछ भी कह सकते हैं, जिसको लेकर के या कोई चीज़ों को लेकर के कुछ आपसी मतभेद, तो आप चाहेंगे तो आज के दिन बड़े आराम के साथ उनके साथ बातचीत करके सारे मतभेद, सारी जितना उनका कन्फ्यूज़न है वो दूर कर सकते हैं और एक नया माहौल आप अपने लिए तैयार कर सकते हैं। ऐसा माहौल जिसमें आपके परिजन आपसे खुश रहेंगे और आपको पूरा सहयोग देने का भी उनका इरादा वो रखेंगे। ये तो रहा आपके परिवार से संबंधित। अब आते हैं कि जो आपका धन संचय करने की एक तरीके से आज के दिन काफ़ी पॉजिटिव साइंस हैं। अगर आप अपना धन का कहीं इन्वेस्टमेंट करना चाहते हैं या सेव करना चाहते हैं तो आज का दिन आपके लिए काफ़ी सपोर्ट देने वाला है ग्रहों की ओर से। तो आज आप अपना पैसे का कहीं भी इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं या उसकी सेविंग कर सकते हैं। कहने का भाव यह है कि आपकी सेविंग्स में कुछ वृद्धि होने के भी योग बन रहे हैं। बेशक चाहे धन के आगमन में जरूर कुछ ना कुछ रुकावटें या थोड़ी कमी जरूर रहोगी, लेकिन आपके धन के संचय में वृद्धि होने के संकेत बहुत अच्छे मिल रहे हैं।
और आप ये कर पाएंगे, बहुत अच्छे ढंग से मैनेज कर सकेंगे। साथियों, मैं आपसे बताना चाहूँगा कि देखिए, बाकी परमात्मा के एक तो आपके ऊपर इतना कृपा है, यानी कि ग्रहों की इतनी कृपा है कि आपको इतना ज्ञान इस आपके पास उन्होंने दिया हुआ है, ये गॉड गिफ्टेड कह सकते हैं कि आप अपने ज्ञान के द्वारा भी काफ़ी कुछ चीज़ों को जो कि बिगड़ बिगड़ी हुई हैं, नहीं सुधर पा रही थी, उनको भी सही करने की क्षमता आप रखते हैं अपने ज्ञान के द्वारा। और ज्ञान के द्वारा आप बड़ी बड़ी समस्याओं पर काम करके उनको भी सॉल्व कर सकते हैं। ये है आपकी अपनी क्षमता। अब आपको हम बताना चाहेंगे कि जो स्टूडेंट्स हैं और उनको अपनी पढ़ाई से संबंधित समस्याओं का सामना करना पड़ रहा है, तो एक तो आज के दिन आप गुड़ जरूर खाएं, अपने खाने के साथ खाएं और गुड़ खा करके घर से निकलें और गुड़ गौ माता को भी जरूर खिलाएं भोजन करने के पहले। ये काम आपको करना है। और माँ सरस्वती जी की पूजा जो हम आपको बता चुके हैं जरूर करते रहिए। अभी लंबे समय तक आपको ये करना पड़ेगा। लंबे समय का मतलब पूरे महीने करना पड़ेगा। अगर आप उपाय करने के मूड में हैं और करना चाहते हैं तो आप ये उपाय पूरे महीने ही कीजिएगा, मई के महीने में, तब जाकर के आपको अच्छे परिणामों की प्राप्ति जरूर हो पाएगी प्रिय साथियों। लेकिन मैं एक बात आपसे और बताना चाहूँगा कि दूसरी ओर जो ऐसे लोग हैं कि जो हायर स्टडीज़ कर रहे हैं स्टूडेंट्स, उनको थोड़ा सा आज के दिन अपनी पढ़ाई से संबंधित अपने इच्छा के अनुरूप परिणामों की प्राप्ति होने में कमी के संकेत हैं। तो आपको थोड़ा परिश्रम अधिक करना पड़ेगा। अगर आप चाहते हैं कि भाई आप अच्छा रिजल्ट आपका आए तो उसके लिए आपको एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी एफर्ट डालने पड़ेंगे, तब जाकर के कहीं बात बन पाएगी। उपाय आज के दिन आप क्या करें? उपाय तो हमने आपको बता ही दिया कि देखिए माँ सरस्वती जी की पूजा स्टूडेंट करें और गौ माता को गुड़ खिलाएं, ये आपको कार्य करना है उपाय के तौर पे, तो उसके अच्छे परिणामों की प्राप्ति आपको हो पाएगी। आगे बात कर रहे हैं धनु राशि के जो जातक हैं, यानी कि जिनका सेजिटेरियस साइन बनता है। प्रिय साथियों, मैं आपसे बताना चाहूँगा कि आज के दिन आपका मन काफ़ी प्रसन्न रहेगा। जो अभी कुछ दिनों से आप थोड़ा सा आपका मन जो था अशांत रहता था या थोड़ा कुछ बातों को देख करके या सुन करके थोड़ा निराशा मन में रहती थी, कुछ नकारात्मक विचार भी आया जाया करते थे दिमाग में, लेकिन आज का जो दिन है आप काफ़ी शांति और सुकून से रहेंगे, मन भी आपका प्रसन्न रहेगा और अपने जीवन साथी के साथ अच्छा समय व्यतीत करेंगे, अधिक से अधिक समय व्यतीत करना पसंद करेंगे। प्रिय साथियों, मैं आपसे ये भी बता दूं कि देखिए, घर में रहेंगे तो घर के जो बड़े बुजुर्ग हैं, आप उनके अनुसार अगर कार्य करेंगे तो अच्छा रहेगा। उनकी इच्छा के विरुद्ध कार्य ना करें। अगर आप उनकी इच्छा के विरुद्ध जाएंगे तो कहीं ना कहीं फिर उनकी नाराज़गी भी आपके प्रति बनेगी। तो आपको उन्हें नाराज़ नहीं करना है, आपको तो उनसे आशीर्वाद लेना है और उनको प्रसन्न रखना है। देखिए, ये भी अपने आप में एक उपाय है कि आप अपने गुरुओं का सम्मान करें, अपने बुजुर्गों का सम्मान करें।
ये भी अपने आप में एक उपाय है। और आज के दिन उपाय के तौर पर आप गेहूं का दान करें, कनक जिसको कहते हैं ग्रेन, उसका दान करेंगे तो बहुत अच्छा रहेगा। और सूर्य, जो सूर्य देव हैं उनको जल देंगे तो और अच्छा रहेगा आपके लिए, बहुत अच्छा रहेगा, भाग्य में भी उन्नति होगी। आगे बात करते हैं जो हमारे मकर राशि के मित्र हैं, जिनका कैप्रिकॉर्न साइन बनता है। तो प्रिय साथियों, आपसे बताना चाहेंगे कि जो हमारे कैप्रिकॉर्न साइन के जातक हैं, मित्र हैं, आपके चार्ट में आज चंद्रमा की धनु राशि में स्थिति होने की वजह से आज आप, जिसके लिए हम आपसे कुछ समय से मना कर रहे थे कि लंबी दूरी की यात्रा ना करें तो अच्छा रहेगा, ये यात्रा आपको तकलीफ दे सकती है या कुछ और परेशानियां खड़ी हो सकती हैं यात्रा के दौरान या यात्रा के कारण। लेकिन आज हम आपसे कह रहे हैं कि आज आप अगर कोई ऐसी प्लानिंग है कहीं दूर दराज की यात्रा करने की या जाना की इच्छा रखते हैं तो ज़रूर जाएं आज के दिन। आज के दिन की गई लंबी दूरी की यात्रा से आपको किसी प्रकार का कोई नुकसान नहीं होगा, कुछ ना कुछ प्रसन्नता ही मन को प्राप्त होगी, आपके मन आपका प्रसन्न ही होगा। और साथियों, मैं बताना चाहूँगा कि देखिए, स्वास्थ्य भी आपका अच्छा रहेगा आज के दिन। स्वास्थ्य को लेकर के भी कोई समस्या नहीं है, बस थोड़ा सा अपने कार्यों को पूरा करने में थोड़ी सी समस्या बन रही है, उस वो कार्य आपके समय पर पूरा नहीं हो पा रहे हैं। तो अगर आप चाहते हैं कि आपके कार्य समय पर पूरे हों तो प्रिय साथियों बताना चाहेंगे कि देखिए, प्रातःकाल स्नान के समय पर लाल चंदन आप अपने स्नान करने वाले जल में मिला लें और तब स्नान करें, और घर से निकलते समय केसर का तिलक माथे पर जरूर लगाएं, ये जरूर काम करें। आगे बात करते हैं कुंभ राशि के जो हमारे मित्र हैं, यानी कि जिनका एक्वेरियस साइन है। प्रिय साथियों, बताना चाहेंगे कि देखिए, हम आपसे बराबर इस बात को कह भी रहे हैं, बीच बीच में बराबर बोला भी है हमने कि देखिए थोड़ा सा धन के आगमन में कमी के संकेत ग्रहों की ओर से बन रहे हैं, लेकिन आज कहीं ना कहीं से आपको धन की प्राप्ति का योग भी बन रहा है। कहीं से ऑनलाइन पैसा आपके अकाउंट में आ सकता है अचानक, और उसको देख करके आपका मन प्रसन्न हो सकता है। साथ ही आपके मित्रों का भी आपको सहयोग मिल सकता है। अगर आपको बहुत ही ज़्यादा धन की आवश्यकता है तो आपके मित्र भी आपको सहयोग करेंगे और आपके बड़े भाई बहनों का भी आपको पूरा प्यार सहयोग प्राप्त होगा। लेकिन दूसरी ओर आपको अपने विरोधियों से सावधान रहना है, शत्रुओं से सावधान रहता रहना है और अपने शत्रुओं को और विरोधियों को आपको पहचानना है। पहचानने में गलती नहीं करनी है कि कौन आपका मित्र है, कौन आपका शत्रु है, ये चीज़ भी आपको देखनी पड़ेगी। और मैं आपसे बताना चाहूँगा कि देखिए, यूं तो रविवार का दिन है, लेकिन कोर्ट कचहरी से संबंधित कोई भी मामला जिसको लेकर के थोड़ा सा आप चिंतित रह सकते हैं, थोड़ा सा परेशान रह सकते हैं उस बात को लेकर के, इस बात के भी संकेत मिल रहे हैं। तो अगर आप चाहते हैं कि इस प्रकार की कोई तनाव, टेंशन आपके दिमाग पर हावी ना हो और आप आराम से आज का दिन अपना निकाल सकते हैं, तो मैं आपसे इतना ही कहूँगा कि देखिए, एक छोटा सा उपाय आप ज़रूर कर लें कि भगवान शंकर जी के शिवलिंग पर जाकर के आप दूध से, कच्चा जो दूध होता है और गौ माता का अगर है तो और भी अच्छी बात है, उससे उनका रुद्राभिषेक करें, उनका अभिषेक करें। कच्चा दूध गौ माता का आप चढ़ाएं शिवलिंग पर। और ओम सोम सोमाय नमः इस मंत्र का भी एक माला जाप वहां बैठ करके करें और एक माला ओम नमः शिवाय इस मंत्र की करें, तो आपके लिए आज का दिन काफ़ी सुख सुखद रहेगा, शांतिपूर्ण ढंग से निकल जाएगा। अंत में बात करेंगे जो मीन राशि के हमारे मित्र हैं, जिनका कि पाइसेस साइन है। प्रिय साथियों, बताना चाहेंगे कि आज के दिन आप जो हमारे ऐसे मतलब मीन राशि के जातक हैं कि उनको थोड़ा सा स्टूडेंट्स की बात करूंगा पहले मीन राशि के। आज के दिन देखिए जो हमारे स्टूडेंट्स हैं ये काफ़ी अच्छा कर रहे थे, ठीक चल रहा था आपका, लेकिन आज के दिन थोड़ा सा आपको अपनी पढ़ाई को लेकर के या तो आपका पढ़ाई से मन थोड़ा हट सकता है, पढ़ाई में दिल ना लगे ऐसी भी संभावना है, या फिर पढ़ाई करते समय आपको चीज़ें दिमाग में बैठ बैठ ना पाएँ, उसको एक तरीके से उनको लर्न करने में दिक्कत का सामना भी करना पड़ सकता है और कहीं ना कहीं रिजल्ट्स भी प्रभावित होते हुए लग रहे हैं। लेकिन मैं आपसे बताना चाहूँगा प्रिय साथियों कि आपका जो पराक्रम है वो काफ़ी अच्छा रहेगा। मेहनत करेंगे, मेहनत में विश्वास करेंगे तो अगर आप मेहनत में विश्वास करना चाहते हैं और आपकी ऐसी इच्छा है कि मेहनत की जाए जिसकी जो कि ग्रहों की ओर से संकेत भी मिल रहे हैं, तो फिर आप मेहनत से अपनी पढ़ाई पूरी करके अच्छे परिणाम भी प्राप्त कर सकते हैं। अगर ऐसा नहीं करते हैं तो कहीं ना कहीं हमारे स्टूडेंट्स को उनको अपने अनुसार रिजल्ट्स प्राप्त करने में भी थोड़ी परेशानी हो सकती है। लेकिन प्रिय साथियों, बताना चाहेंगे कि कोई भी गलत तरीका एडॉप्ट बिल्कुल ना करें। हम बराबर मीन राशि के जातकों से यही कहते आ रहे हैं कि भाई आप कोई भी ऐसा गलत कार्य ना करें कि जिससे कि आपके ऊपर कोई झूठा आक्षेप लग जाए या कोई सच्चा आक्षेप लग जाए। इन बातों का बहुत ध्यान रखें, क्योंकि मान सम्मान में भी कमी के यहाँ पर योग बन रहे हैं। तो उसके लिए भी आप क्या करें कि सूर्यदेव को प्रातःकाल जल अर्पित करें और शिव सहस्त्र नाम का पाठ करें। सूर्यदेव को तांबे के पात्र से प्रातःकाल स्नान करने के पश्चात आप जल यानी कि अर्घ देना है और उसमें एक चुटकी आपने कुमकुम मिलाना है और आपने उस जल को सूर्यदेव को देना है और अर्पित करना है। और अगर हो सके तो ओम घृणी सूर्याय नमः इस मंत्र का भी एक माला 108 बार वहीं पर जल देते हुए आप ये कार्य करें। और शिव सहस्त्र नाम का पाठ घर में बैठ करके अपने पूजा घर के सामने चाहे 10 मिनट करें, 15 मिनट करें, लेकिन जरूर करें शिव सहस्त्र नाम का पाठ, ये आप करें। और आज के दिन संध्या के समय हनुमान जी के मंदिर में जाएं और वहां जाकर के हनुमान जी की भी पूजा करें, उनकी भी भक्ति करें, तो आपका आज का दिन काफ़ी अच्छा रहेगा। तो प्रिय साथियों, ये था आप सभी बारह राशियों के जो जातक हैं उनका दैनिक राशिफल। और आपको अगर ये राशिफल पसंद आया है तो आप इसको लाइक ज़रूर करें और चैनल को भी सब्सक्राइब करना ना भूलें। अधिक से अधिक मात्रा में अगर इस वीडियो को शेयर करेंगे तो दूसरे लोग भी इस जानकारी का लाभ प्राप्त कर पाएंगे। और अगर आप चाहते हैं कि आने वाले दिनों में जो भी वीडियोस हमारे एस्ट्रोलॉजी के टॉपिक पर बनते हैं वे सभी समय अनुसार विद नोटिफिकेशंस आप तक पहुंच पाएँ और आप उन सभी वीडियोस का लाभ ले सकें जानकारी का, तो फिर आपको बेल आइकन ज़रूर दबाना है। तो साथियों, अब इसी के साथ हम अपने इस कार्यक्रम का समापन करेंगे और अपने आप सभी प्रिय दर्शकगणों से लेंगे इजाज़त। तो आप सभी का सहृदय बहुत बहुत धन्यवाद। जय माता दी।